गुड मॉर्निंग आप सभी को। मैं दिखाने की कोशिश करूंगा कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय में जो माउंटेनियरिंग के कोर्सेज चलते हैं उसमें ये ट्रेनिंग हो रही है कि किस तरीके से, जैसे इसको एक प्रोटोटाइप मान के चलो कि ये रिवर हो अगर, तो किस तरीके से ये मूव करते हैं लोग, उसका वीडियो दिखाने की कोशिश करूंगा मैं।
इतना नहीं, वीडियो बहुत बढ़िया। इस साइड पैर एक स्टेबल रखो, हिलाओ नहीं पैर।
घबराइए नहीं, देखिए किस तरीके से अपने जान पर खेल कर इन्हें ये करना पड़ता है काम।
कैराबिनर से हाथ हटा देना।
और फिर उधर से रिटर्निंग है इन लोगों की।
आ जाओ आ जाओ, थोड़ा और है, वो नहीं, थोड़ा और है बस, नीचे रहो। उतर के आ जाना, जैसे कैराबिनर में तो उसका हो जाना। थोड़ा और है, थोड़ा और, जल्दी आराम से, आराम से, रेस्ट ना करो, आ जाओ आराम। बस दो तीन हाथ और। चलो जाओ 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 जाओ, ऊपर चलो। खींचो।
चलते हैं, बात करते हैं इनसे।
इस यहाँ तक पहुँचने का इनका।
आ जाइए, आ जाइए, खुद आ जाएगा उनका, खुद आ जाएगा। बस एक स्टेप और है भाई, आ जाओ।
लगाइए लगाइए, जोर लगाइए, इतने लोग इंतज़ार कर रहे हैं।
एक स्टेप।
कब नहीं होगा सर।
Good morning. क्या नाम हुआ आपका?
शिवांगी शरण।
अच्छा, शिवांगी। कैसा लगा ये आपने किया ना? ठीक है, तो ये फर्स्ट टाइम किया?
हाँ,
अच्छा, इसको क्या बोलते हैं, मतलब
इसको कहते हैं मंकी क्लाइंबिंग या रिवर क्रॉसिंग।
रिवर क्रॉसिंग या मंकी क्लाइंबिंग। तो अपना कुछ अनुभव बताओ।
अच्छा है, जाने में इजी पड़ता है, वापस आने में थोड़ा मेहनत लगता है, थोड़ा स्टैमिना चाहिए आपको, बॉडी को ऊपर होल्ड करना है, पैर ऊपर रहना चाहिए, तो बॉडी को खींचने में इजी होता है। और मेनली शोल्डर्स का स्ट्रेंथ चाहिए, आर्म्स और शोल्डर्स का स्ट्रेंथ।
अच्छा, इसके लिए कुछ प्रिपरेशन कराते हैं, जैसे कुछ एक्सरसाइजेस जो?
सुबह में रनिंग कराए हैं बस, अभी तक तो वही हुआ है बस।
हाँ, अच्छा, किस कोर्स में हो आप यहाँ पे?
BA
BA। किस ईयर में?
third year
third year में। क्या ऑनर्स है आपका?
economics honours.
तो इससे आगे क्या सोचा है इस माउंटेनियरिंग के कोर्सेज के बाद? इसमें कुछ करना है, मतलब कोई ऊंची चोटी पे जाने का सोचा है क्या?
नहीं, ऐसा कुछ तो नहीं सोचा।
ऐसा नहीं सोचा। अच्छा, तो ऐसे आप लोगों ने फ़न के लिए ज्वाइन किया या फिजिकल फिटनेस के लिए?
हाँ, दोनों।
दोनों। चलो, thank you. Good morning.
Good morning.
आप इंस्ट्रक्टर हो?
हाँ, मेरा नाम बलराम यादव है।
अच्छा, हाँ हाँ,
हम यहाँ कई सालों से ट्रेनिंग करा रहे हैं।
अच्छा,
तो ये आज रिवर क्रॉसिंग एक चैप्टर है माउंटेनियरिंग का।
हाँ हाँ,
तो इसमें क्या होता है, कभी पहाड़ों पर जाते हैं तो वहाँ पे तेज़ धारा वाली नदियाँ मिलती हैं, तो उसको क्रॉस करना होता है।
मिलती है।
तो उसके लिए एक सिस्टम हम लोग बनाते हैं, रोप से एक ब्रिज बनाते हैं, जिसके ज़रिए एक पार से उस पार हम लोग उसको पार करते हैं।
हम्म हम्म हम्म। मतलब इसको ट्रेनिंग देते हैं।
ट्रेनिंग का पार्ट है ये हिस्सा।
अच्छा, एक चीज़ मुझे बताइए, आइए ना यहाँ पर। <clears throat> ये जो रस्सी है, ये इस आखिर ये इतना ज़्यादा स्ट्रेंथ वाली कैसे है, इसके बारे में कुछ?
हाँ, ये इसका बनावट ऐसा है, इसको बोलते हैं कर्नामेंटल रॉक।
कहना मेंटल।
कर्नामेंटल इसका एक स्ट्रक्चर बनाने का।
हाँ हाँ,
इसमें एक ऊपर का एक कवर होता है, आवरण जैसा घिरा होता है, बीच का एक कोर पार्ट होता है, दोनों मिला के ये हिस्सा इस तरह से बनावट इसका होता है।
हम्म हम्म हम्म।
बनावट बहुत मजबूत होता है।
मतलब ये काफ़ी मजबूत है।
इसका ब्रेकिंग स्ट्रेंथ जो होता है करीब 3000 किलोग्राम इसको सहने का क्षमता होता है।
3000 किलो।
हाँ, मतलब 3 क्विंटल, 3 ये हो गया।
अच्छा, 3 टन, 3 टन। और कुछ खास बताइए कि इसके लिए जैसे कोई बच्चा अगर प्रयास करता है तो क्या स्टेमिना मतलब होना चाहिए कि मतलब इसके लिए आप प्रिपेयर भी कराते होगे ना?
हाँ, इसके लिए
इसको थोड़ा हिलने से रोकिए ना।
इसमें क्या होता है कि फिजिकल फिटनेस सबसे ज़रूरी है। मसल्स इसको बोलते हैं, ये जो माउंटेनिंग है मसल्स का गेम है, इसमें मसल्स चाहिए क्योंकि हर जगह आपका मसल्स काम आएगा।
मसल्स का। अच्छा,
क्लाइंबिंग कर रहे हैं या रैपलिंग करते हैं या यहाँ पे देखिए रिवर का सब पूरे मसल्स पे है आपका।
हाँ हाँ। अच्छा, इसको क्या बोलते हैं? हुक को कोई नाम बोलते हैं?
इसको बोलते हैं कैराबिनर, जो ये लगा हुआ है एल्यूमिनियम का कैराबिनर बोलते हैं इसको।
हाँ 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 हाँ,
और ये भी हाँ ये वाला, और ये जो नीचे पहना हुआ इसको बोलते हैं सीट हार्नेस।
ये ना, हाँ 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 हाँ। अच्छा, चलो, आप तो बहुत दिनों से सिखा रहे हो लोगों को। आपके इंस्ट्रक्टरशिप में कोई ऊंची चोटी तक गया है? इधर देखो आप जरा।
यहाँ से कई एक्सपीडिशन गए हैं।
हाँ हाँ
तो पहले भी ये अपना जो सेंटर है BHU का 50 साल से ऊपर हो गया है, 50 से 52 साल हो गए।
हाँ हाँ। अच्छा,
तो यहाँ से कंचनजंगा की चोटी भी गया है, बहुत पहले का एक्सपीडिशन है। इसके बाद हम लोग के समय भी लद्दाख साइड में स्टोक कांगड़ी है, शेतीदार पीक है, हनुमान टिब्बा है, इन सबों में क्लाइंबिंग हुआ है।
चलिए, ऑल the best sir. मिलते हैं इस ग्रुप से, जिस ग्रुप में काफ़ी मनोबल दिख रहा है सुबह सुबह प्रैक्टिस। गुड मॉर्निंग आप सभी को। एक बात बताइए मुझे कि आप में से किसी ने टारगेट रखा है कि ऊंची छलांग लगाना या ऊंची चोटी तक अपने को इस बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का झंडा बुलंद करने के लिए?
हाँ, मैंने एवरेस्ट बेस कैंप जाने का सोचा है और अन्नपूर्णा का जो सर्किट है, जो अन्नपूर्णा सर्किट है और एवरेस्ट बेस कैंप का मेरा टारगेट है।
टारगेट है आपका।
हाँ, मेरा नाम श्रुति।
क्या नाम हुआ आपका?
चलो नेक्स्ट
श्रुति है।
हाँ, थर्ड ईयर में।
किस ईयर में हो? थर्ड ईयर में। हाँ, तो मेहनत करो, ऑल the best. आप में से कोई
Thank you, thank you.
तो पूरा लगाओ ना,
और लोगों ने टारगेट नहीं रखा है?
अरे मारती ही मार।
ऐसे सेफ्टी
आपने रखा है?
होगा तो वहाँ पे बहुत मेहनत लगेगा।
अच्छा, एक बात बताओ, बिना टारगेट रखे, ठीक है, कितने लक्ष्य को लोग प्राप्त कर लेते हैं? आप लोग तो ये सोचा होगा ना आप लोगों ने कि ग्रेजुएशन करना है तभी BHU आए हो ना, कि ऐसे ही आ गए? सोच कर आए ना हैं?
हाँ, सोच के आए।
तो इस कोर्स को ज्वाइन करने से पहले आप लोगों ने नहीं सोचा क्या, आप में से किसी ने, कि इसको ज्वाइन करने के पीछे का लॉजिक ये है और हम ये करके दिखाएंगे?
कोई क्लाइमर है इसमें? कोई माउंटेन में जाने वाला है?
तो इंस्ट्रक्टर लोगों का मेहनत बेकार हो जाएगा।
नो सर, हम लोग को जाना है।
अच्छा आओ आओ जरा सा तुमसे, क्या नाम हुआ आपका?
Sir Janvi Shahi.
Janvi.
Yes sir.
Janvi का नाम पता है कि हमारा ये किस, इसका मतलब
सर पर्यावची गंगा नदी का है।
गंगा है, ठीक है। आपने डिसाइड किया है क्या करने को?
Yes sir. सर मुझे एडवेंचर्स का शौक है और
छोड़ दो
हाँ,
मैं चाहती हूँ कि मैं माउंट एवरेस्ट का तो अभी नहीं बट अरावली हिल्स को जाना है।
आप पूरा आ जाओ, इसमें वेट दो, ऐसे।
और मुझे मतलब वाटरफॉल्स बहुत ज़्यादा पसंद है।
वाटरफॉल्स, अच्छा, मतलब और इसी नाते आपने अपने को प्रिपेयर करने पे, ठीक है, टाइम लगाया है।
हाँ, तो मुझे उन्हें देखना है यहाँ पे।
चलो, कुछ कहना चाहोगी दर्शकों को जो जूनियर्स हैं, क्योंकि ये चैनल है मेरा, ठीक है, कुछ जूनियर्स भी देखेंगे, कुछ सीनियर्स भी देखेंगे, तो कई बच्चों को डर भी लगता होगा कि ये लोग क्या कर रहे हैं, क्या होगा।
हाँ, मतलब कोई भी चीज़ आप करेंगे तो फर्स्ट टाइम आपको डर लगेगा, लेकिन आप करेंगे तो उसमें आपको इंटरेस्ट आएगा, मज़ा आएगा, आप खुद को और एक्सप्लोर कर सकते हैं।
हाँ,
आप क्या करेंगे फिर, और बहुत सी जगह है जिनको आप जाके एक्सप्लोर कर पाएंगे और फिर नेचर को भी आप वो कर पाएंगे।
मतलब जूनियर्स के लिए कहना चाहोगी कि लोग आएँ, ज्वाइन करें, है ना, क्योंकि बहुत संख्या कम है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की इतनी ही गर्ल्स दल है ना, है बहुत कम है ना।
तो सर यहाँ पे सीट भी 50 सीट्स ही है, 56 for girls, 56 for boys mountaineering में।
लेकिन इसको आखिर किस तरीके से प्रोएक्टिव स्टेप लिया जाए ताकि इसकी संख्या बढ़े?
सर कैंपस सर्वे में भी मतलब कैंपेन की तरह बताया जा सकता है कि जैसे ये माउंटेनियर है, जैसे हम पहले के हो गए तो हम मतलब एक तो अपने जूनियर्स को बता सकते हैं, क्योंकि पता ही नहीं है आधे लोगों को, जैसे हॉस्टल में भी पता ही नहीं है, अपने हॉस्टल से मैं
कैंपेन से ना। नहीं, मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ। और दूसरी चीज़ है कि जब तक जागरूकता नहीं होगी तब तक संख्या क्यों बढ़ेगी।
और
और इतना तो है ना कि आप लोग एश्योर्ड हो ना कि आप लोग फिजिकली फिट हो, ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है,
आएंगे बच्चे तभी उनको पता चलेगा एक तो पोटेंशियल अपनी हॉबी का, क्योंकि ट्रैकिंग जाने का बहुतों को शौक होता है, अब यूथ में तो बहुतों को है पर पता नहीं है स्पोर्ट्स का काफ़ी लोगों को।
राइट। इसकी संख्या बढ़नी चाहिए ना।
हाँ जी,
चलो, लगभग कितनी होनी चाहिए?
100 लोग मेरे को लगता है, मतलब 100 गर्ल्स 100 बॉय, पर वही है कि वो उस पर डिपेंड करता है, सीट्स पे डिपेंड करता है और रिसोर्सेज पे डिपेंड करता है।
क्योंकि मेरा ये मानना है कम से कम 20 या 25 सीट्स हर फैकल्टी को
हाँ, फैकल्टी वाइज भी हो सकता है।
डिप्यूट हो तो 200-250, क्योंकि ये बड़ा छोटा ग्रुप लग रहा है लेकिन बड़ा मनोबल सबका तगड़ा है, क्योंकि सुबह सुबह आप लोग अपने लक्ष्य में सफल हो, ठीक है ना। Wish you all the best, thank you.